आज मैं आपको इस वीडियो में haryana board का दसवीं कक्षा का जो आज एग्ज़ाम हुआ था रीअपियर, ctp, improvement और compartment के लिए, इस क्वेश्चन पेपर के अंदर जितने भी एक एक नंबर वाले क्वेश्चन आए थे उनके आंसर मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा और जल्द ही अपने चैनल पर इस क्वेश्चन पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन भी अपलोड करूंगा। अगर आप पूरा का पूरा solved paper देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर लें ताकि जब वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जैसा कि आप देख सकते हैं दसवीं कक्षा का है, मैथमेटिक्स विषय का है, सेट ए है जो आज एग्जाम हुआ है 19 अक्टूबर 2023 को। तीन घंटे का आपको टाइम मिला था क्वेश्चन पेपर को सोल्व करने के लिए और 80 नंबर का आपका क्वेश्चन पेपर आया था। अब इसके क्वेश्चन देखते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ से आपके क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं खंड ए यानी कि सेक्शन ए से, और पहला क्वेश्चन है ये, और पहले क्वेश्चन का जो आंसर है वो है ऑप्शन बी। और एक चीज़ और नोट कर लीजिए, जो स्टूडेंट सी सेट के हैं यानी कि जिनका सी सेट है उनका ये क्वेश्चन जो है सेट ए और सी के क्वेश्चन सेम थे, सेट बी और डी के क्वेश्चन सेम थे, बस क्वेश्चनों की जो संख्या है यानी कि क्वेश्चन नंबर जो है वो अलग-अलग है। सेट ए के अंदर ये जो पहला क्वेश्चन है, सेट सी के अंदर ये क्वेश्चन सेम यही क्वेश्चन आठवें नंबर पर है। तो जो सी सेट वाले हैं वो छात्र जो हैं आठवां क्वेश्चन आप अपना चेक करें, उसका आंसर जो है यहाँ पर जो मैंने बताया है ऑप्शन बी ये है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन देखें, दूसरे क्वेश्चन का जो आंसर है वो है ऑप्शन सी, और सी सेट वाले जो स्टूडेंट हैं उनका ये क्वेश्चन जो है सेम ये क्वेश्चन सी सेट के अंदर नौवें नंबर पे है। नौवां क्वेश्चन चेक करें सी सेट वाले। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, और क्वेश्चन नंबर थ्री का जो आंसर है वो है ऑप्शन बी। और जो सी सेट वाले हैं वो अपना क्वेश्चन चेक करें क्वेश्चन नंबर टेन, इसी तरह से लगातार कंटिन्यू है। तो सी सेट में ये क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर टेन है और इसका आंसर है दो। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four. Question number four है, इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन ए। सी सेट वाले जो है अपना क्वेश्चन पढ़ें और अपने क्वेश्चन पेपर में देखें कि क्वेश्चन कहाँ पर है, ये इलेवन नंबर पे मिलेगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, और क्वेश्चन नंबर फाइव का जो आंसर है वो है ऑप्शन सी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, और क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो आंसर है वो है ऑप्शन बी। उसके बाद question number seven, question number seven का जो आंसर है वो है ऑप्शन डी।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, और क्वेश्चन नंबर एट का जो आंसर है वो है ऑप्शन ए। उसके बाद है question number nine, question number nine का जो आंसर है वो है ऑप्शन सी। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर टेन, और क्वेश्चन नंबर टेन का जो आंसर है वो है ऑप्शन डी। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर इलेवन, और क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो आंसर है वो आएगा सेवन पॉइंट टू सेंटीमीटर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो आंसर है वो है आएगा टू। उसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, और क्वेश्चन नंबर थर्टीन के आंसर में आएगा अपरिमित रूप से अनेक। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो आंसर होगा वो होगा अपरिमित रूप से अनेक। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, और क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जो आंसर आएगा वो आएगा दो मात्रक, टू मात्रक। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर है ऑप्शन ए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो आंसर है वो है सिक्स पाई आर स्क्वायर. तो ऑप्शन ए जो है वो आपका आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, और क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का जो आंसर है वन ट्वेंटी एट। तो ऑप्शन सी जो है आपका आंसर है। तो ये है आज आपका जो एग्ज़ाम हुआ था रीअपियर, सीटीपी और इम्प्रूवमेंट के लिए उस सेट ए का एक एक नंबर वाले क्वेश्चनों का सॉल्यूशन। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।